रोजाना राशीफल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें मित्रों आज जम बात करने वाले हैं मंगलवार 13 जुलाई आपका देनिक राशीफल यहाँ राशीफल आपके चंद राशीफ पर आधारित है आज आपके लिए क्या पॉजिटीव रहने वाला है आपके उपर गरहों की स्तती कैश्ची रहेंगे क्या-क्या योग बनेंगे और इन सबी का असर आपकी राशीफ पर क्या होगी चलिए हम पूरी विश्तार्शी जानेंगे तो आप सुरू से अंत तक जरूर बनी रहें अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सिखना चाहती हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर शकती है चलिए देनिक राशीफल की शुरुबात करती ही आज की पंचांग से 13 जुलाई 2021 दिन आज मंगलवार का है और आशार मास के सुकलपक्ष की तृतिया तिथी बन रही है यहां शुबह के 8 बच कर 24 मिनट तक रहने वाला है और इसके उपरांद सुकलपक्ष की चतुर्थी तिथी आरम हो जाएगी नक्षद रहेगी मगा नक्षद यहां रात्री के 3 बज कर 41 मिनट तक रहने वाला है और इसके उपरांद पोरुफालगुनी नक्षद आरम हो जाएगी योग रहेगी सिध्धी योग यहां दो पहर के दो बच कर 48 मिनट तक रहने वाला है और इसके उपरांत व्याती पात योग आरम हो जाएगी आज का सूरी उदे का समय सुभै के 5 बच कर 53 मिनट पर और सुर्यास्त होगा साम 7 बच कर 11 मिनट पर सूरी रासी रहेगा मिथोन रासी पर और चंद्रमा आज सिंग रासी पर गोशर कर रहे हैं आज के दिन का सुभ समय यहां दो पहर के 12 बच कर 6 मिनट से लेकर ठीक 12 बच कर 69 मिनट तक रहने वाला है यह समय सूब और नए कार की सुरुवात बिल्कुल कर शकती है और राहुकाल का समय रहेगा ठीक साम के 3 बच कर 52 मिनट से लेकर ठीक 5 बच कर 32 मिनट तक याद रखेगा दोस्तों राहुकाल की समय किसी भी तरह के नए और सूब कार की सुरुवात बिल्कुल ना करें अन्य विगन बाधाएं आज सकती है चलिए अब बात करती है आपका दैनिक राश्री फल मैस राश्री वाले जातक हम आपको बताना चाहेंगे आज आपको शेहत को लेकर परिशानी हो सकती है और किसी कारी के परिणाम सुखद होंगे साथ ही सिक्षा के सेत्र में आपको मन लगेग और आपके परिवार वालों के लिए थोड़ी दिक्कत बढ़ सकती है शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे आज आपकी खर्ष काफी हो सकती है और खर्ष करने की प्रविर्ती पर नेंतरन रखें शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे कार्यस्थल पर खुस खबरी मिलेगी औ और युवाओं को आज नौकरी मिलने की शंभाव ना है शाथ ही अंजान लोगों से आपको लेन देन नहीं करना चाहिए शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे अपने वैभाट से सभी परभावित होंगे और दिन शर्य में बदलाव ला पाएंगे हम आपको बताना चाहेंगे वहीर दोस्तों कामकाजी लोगों को थोड़ी जैमादारी मिल जएगिा और आज आप डंपति ढोमने जायING शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे आपको दुसरों की मदद करने में शुकूर मिलता है इसलिए आज आपका दिन परोपकार में वैतित होगा शाथ ही संचार माध्योमों की प्रयोक से वैवसाइक उपलग्धियां प्राप्त होंगी और कारिक शित्र में बदलाव होने से आपके शाथियों का मूड थोड़ा खराब हो शकता है लेकिन अपने शद वैभाट से माहल को शमानी बनाने में आप काम्याब रहेंगे शाथ ही दोस्तों सयंकाल के समय जीमन शाथि का स्वास्त खराब होने की वज़ज़ से आपको थोड़ी भाग दोड़ करनी पड़ शकती है और शेहत का आपको ख्याल रखना है शेहत भी आज आपका परिशान कर सकता है इसलिए उनके उपर भी आज आपको थोड़ा ध्या मत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरू कर दें शाथ ही स्रद्धाभाव से कमेंट बॉक्स में जय हनुमान अवश्य लिख दें धान्यवाद आपका दिन सुब रहे